शेयर के समीप राइपूर्थाना शुत्र के खेमल गाव में इसे तेक पत्थर की खान पर ग्लैंडर फट जाने के कारण दो श्रमिक गंभी रूप से खायल हो गए ग्लैंडर के फटने से हुए धमाके के चलते खान पर काम कर रहे अन्य मजदूर मोके पर पहुचे ता दोनों घायल मजदूरों को उपचार के लिए पहले तो राच्किय अस्पताल राइपूर लेकर पहुचे जहां से प्रात्मिक उपचार के बाद गंभी रवस्ता में 108 की मदद से ब्यावर रहकेश के लिए रैफर कर दिया गया ब्यावर राच्किय अम्रित कोर अस्पताल पहुचे शौमिकों को यहां से भी प्रात्मिक उपचार के बाद गंभी रवस्ता में उन्हें हायर सेंटर के लिए रैफर कर दिया जानकाई कनुसार कुडाया पादुकला मेर्दा निवासी 45 वर्षे प्रदीप पुत्र राम निवास भादुदत्था 50 वर्षे राजो पुत्र गोवर्दन भादु दोनों चचेरे भाई हैं दोनों हाल में राइपुर के खेमल गाव में एक पत्थर की खान पर काम करने के लिए पहुचे थे बुद्वार सुभे दोनों भाई खान पर काम करने गए थे इस दुरान वहां ग्लेंडर की सायता से खान पर पत्थर काटने का काम कर रहे थे इस दुरान ग्लेंडर फट किया जिसके कारण प्रदीप और राजो गंभी रूप से घायल हो गए ग्लेंडर फटने से खान पर हुए तेज धमाकिक के कारण खान पर काम कर रहे अन्यमजदूर मोके पर पहुचे तथा दोनों गायलों को उपचार के लिए पहले तो राज़की अस्पताल राइपुर ले जाया गया जहां से प्रात्मेक उपचार के बाद उन्हें एक सौर्ट एम्बूलेंस की सायता से ब्यावर रैफर कर दिया द्यावर राच्की अमर्दकुर अस्पताल पाउशने पर उन्हें यहां से भी गंभीर हालत होने के कारण प्रात्मिकुपचार के बाद अज में रेफर कर दिया गया बताया जारा है कि हादसा इतना भीशन था कि प्रदीब का एक पेर तो मोके पर ही कट गया जब की राजुक के भी सिर और पेर पर गंभीर चोटाई है जिसकी वज़े से उसकी हालत भी नाजुक बनी हुई है बतायो जा रहा है कि जिस खान पर दोनों श्रमिक काम कर रहे थे वैं खान राजे सरकार के एक मंत्रे की है अपने प्रतिष्ठान के विज्यापन पर पाईए आकरशक ओफर जैस्काई चैनल पर आज ही अपने प्रतिष्ठान का विज्यापन देवे और पाईए आकरशक ओफर दो महा के विज्यापन पर अतरिक्त एक महा फ्री आफर सेमी समय के लिए तो आज ही संपर्क करें मोबाइल नमबर 9829050867